नमस्कार, मैं हूं sanketupadhyay और आप देख रहे हैं isharoं इशारों में। क्या जीएसटी की जो meeting होती है जिसमें सरकार के नुमाइंदे अलग-अलग शहरों में जाकर के बिजनेसमैन से मिलते हैं, इंडस्ट्री एक्सपर्ट से मिलते हैं, जीएसटी के बारे में जानने की कोशिश करते हैं, क्या ये जीएसटी मीटिंग्स दरअसल एक जीएसटी दरबार है? और इस दरबार में जब तक आप वाह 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 ना बोलें, जब तक वो बोल रहे हैं तब तक तो ठीक है, लेकिन अगर आप वाह वाह नहीं करेंगे तो क्या फाइनेंस मिनिस्टर नाराज हो जाएंगी? और नाराज भी इस तरीके से होंगी कि फिर आपको कमरे में बुला करके, स्कूल में जैसे प्रिंसिपल के कमरे में डांट पड़ती है और आप शीश झुका के खड़े रहते हैं और उसके बाद बोलते हैं sorry ma'am, it will never happen again ma'am, उस तरीके से आपको स्कूल किया जाएगा, डिसिप्लिन आपके अंदर लाया जाएगा कि आपको माफी मांगनी पड़ेगी, और वो भी अपने हक की बात करने के लिए। हम ये सब बात इसलिए कह रहे हैं क्योंकि ये तमिलनाडु में होते हुए दिखा और उसको लेकर के खासा बवाल मचा हुआ है। बिजनेस कम्युनिटी ने जुर्रत तो की बोलने की, लेकिन अब माफी मांगते हुए भी दिख रहे हैं। तमाम लोग बिजनेस फ्रेटर्निटी यानी कि बिजनेस समुदाय के लोगों के हित में बोल रहे हैं इस वीडियो को देख करके, लेकिन मेरा यह मानना है कि बिजनेस समुदाय इसी तरीके से बिहेव करता है। सरकार के लिए अपने धंधे के खातिर अगर झुकना पड़ेगा और माफी मांगनी पड़ेगी तो वो माफी भी मांग लेंगे, झुक भी जाएंगे, सॉरी भी बोल देंगे और बहुत सारी बड़ाई भी कर देंगे कि भाई मुझे मेरा धंधा चलाना है, मुझे आपसे कोई इनकलाब नहीं लड़ना है। लेकिन अपने हक की बात बोलने पर भी माफी। ये पूरा मामला क्या है, आइए आपको एक एक करके बताते हैं। तो एक meeting हुई थी जिसमें Nirmala सीतारमन वित्त मंत्री कोयम्बटूर में थी और कोयम्बटूर में अन्नपूर्णा होटल के एमडी, अन्नपूर्णा होटल कोयम्बटूर में एक बहुत बड़ी होटल चेन है और बहुत फेमस भी है, और उसके मालिक, उनका नाम है डी श्रीनिवासन, वो उठे और उन्होंने अपनी बात कहनी शुरू की। वो अपनी बात में, और ये जो पूरी बातचीत थी ये इन कैमरा हो रही थी, और डी श्रीनिवासन को ये लगा कि ये इसी कमरे के अंदर ही रहेगी तो मैं अपनी बात कह जाता हूं, थोड़ा सा तंज कसते हुए, मजाक करते हुए कि मैम हा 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 कर दें, तो उस तरीके की बात कह देता हूं। तो उन्होंने अपनी एक बात कही। पहले तो आपको बात सुनाने से पहले उसका तर्जुमा बता दें, क्योंकि बात तमिल में कही गई है, हो सकता है हिंदी भाषी लोगों को समझ में ना आए। तो डी श्रीनिवासन अपनी बात में मजाकिया अंदाज में ये कहना चाह रहे हैं कि मैम बड़ी दिक्कत हो रही है, आपने अलग-अलग खाने के आइटम्स पे अलग-अलग जीएसटी कर दी, उस चक्कर में हमारा कंप्यूटर भी कंफ्यूज हो जाता है कि किस पे जीएसटी लगाएं और कितनी लगाएं और क्या लगाएं। और नमकीन पर अलग जीएसटी है, मिठाई पर अलग जीएसटी है। साउथ इंडियन लोग नमकीन ज्यादा खाते हैं, नॉर्थ इंडियन, क्योंकि कोयम्बटूर में नॉर्थ इंडियंस की आबादी ज्यादा है, वो लोग मिठाई ज्यादा खाते हैं, तो अलग-अलग जीएसटी कंप्यूट करनी पड़ती है। बन पर जीएसटी नहीं है या कम है, लेकिन क्रीम जो मक्खन होता है उस पे जीएसटी 18% है, तो बन मक्खन अगर हम देते हैं तो उसकी जीएसटी अलग हो जाती है। ऐसे में बहुत सारे कस्टमर आकर के कहते हैं, ये सुनिए, हमको बन दे दीजिए और क्रीम दे दीजिए, हम खुद ही लगा लेंगे, हमें आपकी जरूरत नहीं है, ये बिना मतलब 18% जीएसटी कौन भरेगा। ये सब बातें होने लगती हैं। आइए सुनते हैं उनका बयान।
அடுத்தது காபி கொடுக்கணும், காரம் வேணுங்கிறது, காரத்துக்கு பன்னெண்டுன்னு சொன்னா உடனே சண்டைக்கு வர்றது. இது டெய்லி எங்களுக்கு நடக்குது பிரச்சனை. ஒரே பில்லில் ஒரு ஃபேமிலிக்கு டிஃப்ரெண்ட் டிஃப்ரெண்ட்டாக ஜிஎஸ்டி போட்டு கொடுக்கறது கஷ்டமாக இருக்குது. ஒரு பன்னுக்கு ஜிஎஸ்டி கிடையாது, பன்னுக்குள்ள ஒரு க்ரீம் வச்சுட்டு அதுக்கு பதினெட்டு பர்சன்ட் ஆயிடுது. கஸ்டமர் என்ன சொல்றாரு, நீ க்ரீமே ஜாமையும் கொண்டா நானே வச்சுக்கிறேன், கடை நடத்த முடியல. அதனால ஒன்னா எல்லாத்துக்கும் ஒரே மாதிரி ஜாஸ்தி பண்ணிருங்க, இல்லைன்னா இன்னொன்னு இதே அம்மா வந்து உங்க எம்எல்ஏ அம்மா தான் இதெல்லாம் பண்றதுங்க. அவங்க எங்க தொகுதியில இருக்காங்க. கடையில வந்துட்டு வடநாட்டுல அதிகம் ஸ்வீட் சாப்பிட்றாங்க, அதனாலதான் அம்மா இங்க அதுக்கு அஞ்சு பர்சன்ட் காரத்துக்கு பன்னெண்டு பண்ணிட்டாங்க. நான் சொன்னேன், இல்லைங்க அப்படியெல்லாம் இல்லை, தமிழ்நாட்டுல ஸ்வீட் காரம் காஃபி அப்படிதான் போகும். அதனால தயவு செஞ்சு அதை கொஞ்சம் கன்சிடர் பண்ணுங்க மேடம். india பூரா சேர்த்து நீங்க ஏத்தி விட்டாலும் சந்தோஷம், ஒரே மாதிரியே பண்ணுங்க, தனித்தனியா வைக்காதீங்க. ஏன்னா வீடு ஒரு ஃபேமிலி வந்து கம்ப்யூட்டர் திணறுது மேடம் திருப்பூர். அதுவும் அந்த ஜிஎஸ்டி ஆஃபீஸருக்கு இன்புட் கிரெடிட் எடுக்கிறப்ப ஒரே கிச்சன்ல தான் எல்லாம் பண்றாங்க. இன்புட் எடுக்கிறப்ப அதே கேஸ், அதே ஸ்வீட் மாஸ்டர், அதே கடலை மாவு, அதே மைதா மாவு, இன்புட் எப்படி மேடம் எடுக்க முடியும்? அதுல ஆஃபீஸர்ஸ் பண்ணிடுறாங்க. ஸோ அவங்களுக்கும் ஹெல்ப்.
तो आपने सुना डी श्रीनिवासन का बयान। अब ये बयान बाय रूल, ये जो बैठक हो रही थी इसमें ये वीडियो बाहर नहीं आने थे, और डी श्रीनिवासन ने भी सोचा ये बात अंदर अंदर कमरे में ही हो जाएगी तो हो जाएगी, तो हम, अ, ये वीडियो viral नहीं होगा, लेकिन वीडियो हो गया viral. अब वीडियो जब viral हुआ तो किरकिरी हुई। हालांकि उस समय उस वीडियो में Nirmala सीतारमन हंसते हुए दिखाई दे रही, हंस रही हैं, वो मजाकिया अंदाज में उसको ले भी रही हैं। इससे पहले भी अगर आपको याद हो तो एक, अ, ब्रोकर थे, स्टॉक ब्रोकर थे, जिन्होंने मुंबई में सरकार को Nirmala सीतारमन की मौजूदगी में स्लीपिंग पार्टनर बोला था। उन्होंने बोला कि भाई आप सरकार तो, अ, पार्टनर है भी नहीं, लेकिन आप हम ब्रोकर से ज्यादा पैसा कमा ले जाते हैं अपना ये टैक्स रेजीम के चलते, तो एक तरीके से आप स्लीपिंग पार्टनर है कि काम कुछ नहीं करते हैं और पैसा आपको खूब सारा आप कमा लेते हैं। उस बात पर भी Nirmala सीतारमन हंसती, हालांकि इस बात पर उनकी पेशी नहीं हुई, लेकिन इस बार पेशी हो गई, क्योंकि जब इस चीज को लेकर के किरकिरी होने लगी, इस लीक्ड वीडियो को लेकर के, तो फिर से एक और वीडियो लीक हुआ इसी फंक्शन का, और उस लीक वीडियो में यह दिखाया गया कि डी श्रीनिवास जी भूरी भूरी प्रशंसा कर रहे हैं सरकार की। आइए वो वीडियो सुन लेते हैं।
நான் Tamil Nadu hotel Tamil Nadu hotel association honorary பிரசிடென்டா இருக்கேன். எஃப்ஹெச்ஆர்ஐ ஸ்டார் ஹோட்டலுக்கு சதர்ன் ஸ்டேட் ஃபுல்லா வைஸ் பிரசிடென்டா இருக்கேன் மேடம். ஃபர்ஸ்ட் ஆஃப் ஆல் நான் உங்களுக்கு ரொம்ப தேங்க் பண்ணணும். இந்த கொரோனா டைம்ல எஃபெக்ட் ஆனது ஏர்லைன்ஸும் ஹோட்டல்ஸும் அண்ட் ரெஸ்டாரண்ட்ஸ் தான். நீங்க அந்த பேங்க்ல அந்த ஸ்கீம் இமீடியட்டா கொண்டு வரலன்னா நம்ம ஹோட்டல்ஸும் போயிருக்கும், ரெஸ்டாரண்ட்டும் போயிருக்கும். We lost our tourism also. இப்போ எங்களுக்கு இஷ்யூஸ் வந்து ரெண்டே ரெண்டு இஷ்யூஸ் தான் மேடம். ஒரு ஆறு வருஷத்துக்கு பத்து வருஷத்துக்கு முந்தையெல்லாம் பேங்க்குக்கு ஒரு லோனுக்கு போகணும்னா ஃபர்ஸ்ட் ஒரு மேனேஜரை போய் பார்க்கணும், நாங்களே ஒரு பெட்டிஷன் அப்ளிகேஷன் எல்லாம் கொடுக்கணும்.
इस वीडियो में जैसे कि आप जो मुख्य शब्द सुन पा रहे हैं वो है कोविड के दौरान, तो वो बड़ाई कर रहे हैं सरकार की कि कोविड के दौरान उन्होंने कितना अच्छा काम किया और क्या-क्या कदम उठाए। अब इतना भी डैमेज कंट्रोल के लिए ऐसे लगता है bjp के लिए काफी नहीं था। स्टेट इकाई जो स्टेट यूनिट है उसको यह महसूस हुआ कि बड़ी बेइज्जती हो रही है, राजनीतिक रूप से अब सवाल उठाए जाने लगे। congress पार्टी ने दिल्ली में सवाल उठा दिए, स्टेट यूनिट में डीएमके ने सवाल उठा दिए और bjp की होने लगी बेइज्जती कि ये आप क्या कर रहे हैं, आपको देखिए किस तरीके से लोग आपसे कह रहे हैं कि इतना आप टैक्स वसूली कर रहे हैं और किस तरीके से कर रहे हैं, लोग भी परेशान हो रहे हैं। जब ये किरकिरी होने लगी तब आपको और, और वहीं से असली कहानी शुरू होती है। वहां हमने देखा एक बहुत ही हैरतअंगेज दृश्य जिसमें इन तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि एक क्लोज डोर meeting है। इसमें एक bjp की फंक्शनरी Nirmala सीतारमन जी एक संभवतः होटल के कमरे में बैठे हुए हैं, along with D Srinivasan, Annapurna hotel के मालिक। और अन्नपूर्णा होटल के मालिक उठ के माफी मुद्रा में आते हैं, माफी मांगते हैं और फिर बैठ जाते हैं और तमिल में अपनी बात कहने की कोशिश करते हैं कि मेरा वो उद्देश्य नहीं था। और सोशल मीडिया आईटी सेल के bjp नेता तमिलनाडु के मिस्टर बालाजी, उनकी तरफ से एक ट्वीट के माध्यम से ये तस्वीरें सामने आती हैं जिसमें वो ये कह रहे हैं कि डी श्रीनिवासन ने माफी मांगी, सॉरी बोला है। हालांकि अब वो बालाजी के ट्विटर हैंडल पर अब ये माफी दिखाई नहीं दे रही है, क्योंकि इस माफी मांगने के लीक्ड वीडियो पर अब और ज्यादा ट्रोलिंग हो रही है bjp की, कि ऐसी क्या मजबूरी है कि आप एक बिजनेसमैन को अपने हक की बात, पहले तो आप उस बिजनेसमैन का कॉन्फिडेंस तोड़ते हैं कि वो अपनी बात कह रहा है और आप वो वीडियो वो लीक हो जाता है सिस्टम से। दूसरी बात, जब ये वीडियो लीक हो जाता है तो अपनी किरकिरी बचाने के लिए आप उसको बुला करके फिर से जलील कर रहे हैं, जबरदस्ती माफी मंगवा रहे हैं, सिर्फ इसलिए कि आपकी ईगो सेटिस्फाई हो जाए, ताकि आप लोगों के बीच में ये कह सकें कि माफी मांग ली इन्होंने, हम सुपीरियर, ये नीचे। बिजनेसमैन तो ऐसे ही दबा हुआ है, वो तो हमेशा ही दबा रहेगा, वो कभी अपने धंधे के लिए वो कभी भी आपसे पंगा नहीं लेगा। ये बिजनेसमैन की फितरत होती है। फिर क्या तमिलनाडु, क्या उत्तर प्रदेश, क्या कहीं। तो बिजनेसमैन तो ऐसे ही सॉरी बुलाना बहुत आसान है बिजनेसमैन से, अपने धंधे के लिए वो सबसे पहले माई बाप माफ वो कर देंगे। लेकिन इससे आपने क्या हासिल कर लिया? अपनी दरबार में एक बिजनेसमैन की कही हुई बात के बाद उससे माफी मंगवा के आपने ईगो सेटिस्फाई करने के अलावा और क्या हासिल कर लिया है? सबसे बड़ी बात तो ये। अब जाहिर सी बात है, जब ये सारी चीजें हो रही थी तो congress पार्टी इस पर हमलावर हो गई। ये पूरा घटनाक्रम bjp के लिए ऐसे लगता है डैमेज कंट्रोल करने के बजाय और डैमेज कर गया। आइए सुनते हैं congress ने क्या कहा।
तमिलनाडु अपने लोगों का, अपने प्रदेश का, अपनी संस्कृति का यह अपमान नहीं सहेगा और इसीलिए मुझे कोई संदेह नहीं है कि bjp पेरियार की लैंड में आज तक खड़ी नहीं हो पाई है, क्योंकि आप तिरस्कृत करते हैं लोगों को और ये, ये, ये तिरस्कार, ये अपमान इस देश का कोई राज्य नहीं सहेगा। ये इज्जत है आपकी लोगों के मन में। आप एक छोटे लघु मध्यम उद्योगपति को बुलाते हैं क्योंकि उसने अपनी व्यथा बता दी और उससे माफी मंगवाते हैं, उसका वीडियो रिकॉर्ड करते हैं, उस वीडियो को आपके हैंडल, आपके लीडर चलाते हैं। शर्म आनी चाहिए आपको। There is a reason why the BJP will never be able to make an inroad in the land of Periyar, because this is nothing but absolute insult, disrespect of Tamil Nadu, of its hardworking people, of, of hardworking industrialists who've built their businesses with sweat, with equity and with everything that they've had in them. Nirmala Sitharaman को माफी मांगनी चाहिए क्योंकि उनका घमंड जो है वो इस तरह का, उनसे महंगाई की बात करिए तो वो कहती है मैं लहसुन प्याज ही नहीं खाती। वो डेटॉल से लोगों का मुंह साफ करने की बात करती है। ये किस तरह के भाषा और किस तरह के बयान है। और अब जो उनकी हरकत है, नरेंद्र modi ने बहुत सोच समझकर उनको वित्त मंत्री बनाया है। इस सरकार का हर मंत्री घमंड और अहंकार में इतना चूर्ण है और बार-बार उसका ब्यौरा आपको देखने को मिलता है। और इसके जनक खुद नरेंद्र modi हैं। लेकिन तमिलनाडु के साथ, तमिलनाडु के लोगों के साथ, तमिलनाडु के कारोबारी के साथ जो आपने किया है वो अस्वीकार है। What you have done to an industrialist from Tamil Nadu being drunk and intoxicated on power is absolutely Unacceptable. We are not going to accept this. We demand an apology from Ms. Sitharaman. We demand an apology from the BJP. And we also demand the BJP Tamil Nadu unit to come forward and say who recorded the video and why was it uploaded. And is there, is there a price that we have to pay for asking questions of this government, for seeking help, for us giving suggestions?
ये थी congress की सुप्रिया श्रीनेट जो कि bjp पर और हमलावर हो रही हैं। अब bjp की तरफ से फिर से एक स्पष्टीकरण आया है कि जी नहीं, हम कुछ छुपाना नहीं चाह रहे हैं और Nirmala सीतारमन कुछ आहत नहीं हुई थी इस सवाल से। यहां तक कि जब प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई और प्रेस ने यह सवाल पूछा तब Nirmala सीतारमन ने इसका बहुत डिटेल में जवाब दिया। जवाब भी तमिल में है तो उसका मैं हिंदी तर्जुमा कर दूं, जिसमें Nirmala, Nirmala सीतारमन ये कहती हैं, ये मेरे अकेले का फैसला नहीं है कि अलग-अलग आइटम्स पर अलग-अलग जीएसटी हो। एक ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स बनता है जिसमें सारी पार्टियां होती हैं, बीजेडी होती है, congress होती है, bjp होती है और डीएमके होता है, सारे दल होते हैं, उनके नेता होते हैं और वो डिसाइड करते हैं बिंदुवर, यानी कि एक-एक आइटम पर कितना कितना जीएसटी हो, ये उस meeting में तय होता है। तो पूरी तरीके से मैं इसके लिए जिम्मेदार नहीं हूं। तो वो जो कह रहे हैं बिजनेसमैन, उनकी बात अपनी जगह, लेकिन ये फैसला मेरे अकेले का नहीं है, ये ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स तय करता है। ये स्पष्टीकरण उन्होंने अब दिया ये दिखाने के लिए कि फाइनेंस मिनिस्टर आहत नहीं थी इस बात से, वो तो खुद इसको एक्नॉलेज कर रही हैं एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में। आइए सुनते हैं।
அவங்க ஜிஎஸ்டி பத்தி கூட அதிகாரி அனுப்பியிருந்தாங்க. ஜிஎஸ்டி அதிகாரி கிட்ட அவரும், அஹ், அவங்க தரப்புல, அந்த ஹோட்டல்கள் தரப்புல அவரும் அவங்களும் அந்த, அஹ், அவங்களோட ரிக்வெஸ்ட் மெமராண்டம் கொடுத்திருந்தாங்க. அஹ், அவர் கேள்வி கேட்கையில, அஹ், பன்னுக்கு இவ்வ-, இப்படி ரேட்டு, ரே-, பன்னுக்கு டாக்ஸ் இல்லைங்க, ஆனா பன்னில் க்ரீம் போட்டு கொடுத்தா அது வேற ரேட்டா இருக்கு, இதெல்லாம் எங்க கம்ப்யூட்டரால ஏத்துக்க முடியல, கம்ப்யூட்டரே திணறுதுன்னு ரொம்ப ஜனரஞ்சகமா பேசினார். அஹ், ஜனரஞ்சகம்ன்ற வார்த்தை இப்ப தமிழ்ல புழக்கத்துல இருக்கோ இல்லையோ தெரியல, ஆனா காதால கேட்கறவங்களுக்கு ஆஹா அப்படின்ற மாதிரி, அஹ், பேசினாங்க. தப்பு ஒண்ணும் இல்ல, அவரு அவரோட ஸ்டைல்ல அவர் பேசுறாரு. ஆனா எங்க டீட்டெயில்ஸ் ஒரு குரூப் ஆஃப் மினிஸ்டர்ஸே கிட்டத்தட்ட ஒரு வருஷமா அதுல டீட்டெயில்டா ஐட்டம் பை ஐட்டம் எதுக்கு எங்க என்ன ரேட்டு போடணும்ன்றத அமைச்சர்களின் குழுமம் ஒன்று டீட்டெயில்டா ஆராய்ச்சி பண்ணுது. அந்த அமைச்சர்களின் குழு, குழுமத்துல பலதரப்பட்ட மாநிலங்கள்லேருந்து, அதாவது bjp ஆட்சியில உள்ள மாநிலங்கள் மாத்திரம் இல்லாம கம்யூனிஸ்டா இருக்கலாம், பிஜேடியா இருக்கலாம், இல்ல இப்ப பிஜேடி இல்ல காங்கிரஸா இருக்கலாம், அப்படி, அ, எல்லா கட்சியிலேருந்தும் எல்லா மாநிலத்திலேருந்தும் ரெப்ரசன்டேஷனுக்கு அதுல குரூப்ல இருப்பாங்க.
அவங்க எப்படியா இருந்தாலும் டீட்டெயில்டாக ஆராய்ஞ்சு அதுக்கப்புறம் ரெக்கமெண்டேஷன் கொடுத்த பிறகு அதை பற்றி இந்த ரீசெண்ட் ஜிஎஸ்டி மீட்டிங்கில் கூட நான் சொன்னேன், அந்த குரூப் ஆஃப் மினிஸ்டர்ஸோட ஸ்டேட்டஸ் ரிப்போர்ட் தான் இன்னைக்கு கொடுத்துருக்காங்க. அவங்க அதை டீட்டெயில் ஆராய்ஞ்சிட்டு அதுக்கப்புறம் நெக்ஸ்ட் ஸ்டெப்பு ஆக்ஷன் எடுப்போம்னு. ஸோ இந்த இந்த செய்தி வெளிப்படையாக வெளியில் இருந்தாலும் ப்ளஸ் ஹோட்டல் இண்டஸ்ட்ரியிலையும் இதை பற்றி நிறைய அவங்க மெமராண்டம் மூலம் கொடுத்தாலும், அவர் பெரியவர் தொழிலில் ரொம்ப நாளாக இருக்கார் கேள்வி கேட்டார் ஆனால் அதுக்கு நான் அங்கே பதில் கொடுக்கல. உங்கள் மூலமாக நான் இப்போ பதில் சொல்கிறேன் குழுமம் பார்த்துக்கிட்டு இருக்கு அந்த விஷயத்தெல்லாம். ஜனரஞ்சகமாக பேசுறதுனால ஜிஎஸ்டிக்கு பரம விரோதமாக இருக்கக்கூடிய மக்களுக்கு அது ரொம்ப ஆதாயமாக கிடைக்கும் ஆ பார்த்தீங்களா ஊருகா மாமியை கேள்வி கேட்டாரு, அதுவும் என்ன சிரிக்கிறாங்க எல்லாரும், அந்த அம்மாவுக்கு விஷயம் தெரியுமா? நான் யாரோட காமெண்ட்டுக்கும் கவலைப்படுறது இல்லைங்க. ஜிஎஸ்டியை நல்லா எளிமையாகவும் சு- சுலபமாக ஃபாலோ பண்ணுறதுக்கும் மக்கள் மீத கடுமையாக ரேட் இல்லாமல் இருக்கிறதுக்கும் எத்தனை முயற்சி பண்ணணுமோ அத்தனை முயற்சி நாங்கள் எல்லாரும் பண்ணிட்டு இருக்கோம். கவுன்சிலில் இருக்கக்கூடிய ஒவ்வொரு அமைச்சரும் பண்ணிட்டு தான் இருக்காங்க.
लेकिन अब आपने ये बयान सुन लिए, bjp की तरफ से भी स्पष्टीकरण, congress की तरफ से उनका हमला, जो घटनाक्रम हुआ, इस सब के बाद बस एक ही चीज मन में आती है, क्या हम एक ऐसा वातावरण चाहते हैं जहां पर हमारे बिजनेसमैन, जिनको हम ये कहते हैं कि वो बैकबोन है, लोगों को रोजगार देते हैं, उनसे अगर हम सॉरी बुलवा लें तो उससे हमारी ईगो सेटिस्फाई हो जाएगी, हमारी सरकार की अच्छा प्रदर्शन दिखेगा। क्या सॉरी बुलवाना ही, मात्र सॉरी बुलवाना हमारा मकसद है? अच्छा, क्योंकि इस फ्रंट पे भी किरकिरी होने लगी, जब ये भी सवाल पूछे जाने लगे कि ये ऐसा कैसे हो रहा है कि आप एक बिजनेसमैन को जलील कर रहे हैं, तो यहां भी माफी मांग ली गई। यूएस में बैठे अन्नमलाई, जो bjp प्रमुख हैं, जो अपना चुनाव नहीं जीत पाए, लेकिन वो फायर ब्रांड नेता माने जाते हैं भारतीय जनता पार्टी तमिलनाडु इकाई के, सोशल मीडिया में बहुत viral होते हैं, उनकी तरफ से एक ट्वीट आया, ये ट्वीट स्क्रीन पर है, जिसमें वो इस बिजनेसमैन से, डी श्रीनिवासन जी से माफी मांग रहे हैं कि मैं माफी मांगता हूं कि आपका वीडियो लीक हो गया, जिसकी वजह से आपको बड़ा कष्ट झेलना पड़ा। सब माफी मांग रहे हैं एक दूसरे से। बिजनेसमैन Nirmala सीतारमन से माफी मांग रहा है, इधर bjp स्टेट प्रेसिडेंट बिजनेसमैन से माफी मांग रहे हैं, सब एक दूसरे से माफी मांग रहे हैं। ये मामला हो सकता है रफा दफा भी हो जाए, क्योंकि बिजनेसमैन की फितरत ये होती है कि हटाओ यार, पानी डालो, आगे बढ़ो, हमें हमारा बन बेचने दो, हमें अपनी मिठाई बेचने दो, और बढ़िया कुछ कंप्यूटर ले आएंगे, करेंगे जो करना है। लेकिन शिकायत करना, या अपनी बात रखना या सरकार की जीएसटी की आलोचना करना क्या इतना बड़ा अपराध है कि आपको बतौर बिजनेसमैन जलालत महसूस करनी पड़ेगी, आपको जलील होना पड़ेगा और उसके बाद आप ही को जाकर के माफी मांगनी पड़ेगी। और Nirmala सीतारमन फाइनेंस मिनिस्टर उस वीडियो में माफी के दौरान दिखाई दे रही हैं कि उनके बॉडी लैंग्वेज में एक जिसे कहते हैं क्वीन, क्वीन वाला जो बॉडी लैंग्वेज होता है कि आप हिलते भी नहीं हैं और आपके सामने कुछ एक्टिविटी हो रही है, कोई, कोई शिकन नहीं, कोई एक्टिविटी नहीं, ऐसे लग रहा था जैसे आप एक्सपेक्ट कर रहे थे कि बिजनेसमैन आकर के सॉरी बोलेगा। ये ईगो सेटिस्फैक्शन के अलावा और किसी किस्म का कदम नहीं दिखता है। अपनी तरफ से उन्होंने स्पष्टीकरण जरूर दिया है, लेकिन जीएसटी पर अगर खुल के फीडबैक नहीं आएगा तो फिर आप बतौर सरकार रिलीज करते रहिए आंकड़े, जैसे कि अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि इस महीने और जीएसटी कमा ली, इस महीने और जीएसटी, जीएसटी बम्पर सक्सेसफुल, और लोग जीएसटी दे रहे हैं, तो देते तो रहेंगे, लेकिन मन में ये टीस जरूर पालेंगे कि हम अपनी बात खुल के अपनी ही सरकार पर या अपनी ही सरकार के सामने नहीं रख पाए। ये कार्यक्रम आपको कैसा लगा बताइएगा जरूर। इशारों इशारों में आज इतना ही, हम फिर मिलेंगे किसी और मुद्दे के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।